हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है TRISHAKTI ACADEMY में। और आज हम डिस्कस करेंगे उत्तराखंड पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 2021 के लिए most important questions for pharmacy group. आज हम Pharmacy Group में आने वाले most important previous year questions के बारे में डिस्कस करेंगे। मॉक टेस्ट सेकंड, इससे पहले हम मॉक टेस्ट फर्स्ट डाल चुके हैं Pharmacy Group के लिए, आप उस वीडियो को भी जाकर जी प्लेलिस्ट 2021 में देख सकते हैं। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स देखिए, इसकी पीडीएफ हमने पहले ही आपको प्रोवाइड करा दी है टेलीग्राम चैनल में TRISHAKTI ACADEMY के, जहाँ पर आपने इस टेस्ट को सॉल्व करने की कोशिश की होगी स्टूडेंट। तो अब हम इसका सॉल्यूशन इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए, जो most important previous year questions मैंने आपको दिए थे वो यहाँ पर हम देखते हैं स्टूडेंट्स। चलिए, जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो किस में फाउंड होता है, वो किस में होता है आपको बताना है। पैलासाइड में, पैलिसेड, क्यूटाइल लेयर, स्पॉन्जी सेल या यहाँ पर नॉन ऑफ दिस। तो यहाँ पर आएगा आंसर ए पैलासाइड। क्या आएगा आंसर स्टूडेंट? ए पैलासाइड आएगा। ये आंसर बिल्कुल सही है। The respiratory organ in insect, insect में जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन होता है वो क्या होता है? लंग्स, स्किन, ट्रैकिया या गिल्स। तो स्टूडेंट इसका आंसर क्या आएगा? जो इंसेक्ट होते हैं देखिए, इनमें जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स होते हैं वो होते हैं ट्रैकिया। क्या होते हैं? ट्रैकिया। और जो आपका ह्यूमन बीइंग होता है इसमें लंग्स होते हैं, और जो आपकी फिशेज होती हैं इनमें क्या होते हैं? गिल्स होते हैं। क्या होते हैं? रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स गिल्स होते हैं। ये आपको ध्यान रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर क्या आएगा? ट्रैकिया आएगा। क्या आएगा? ट्रैकिया आएगा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए, प्राकृतिक रूप से प्राप्त खनिज जिसमें धातु लाभदायक रूप से निष्कर्षित की जा सकती है उसे क्या कहते हैं? खनिज, गैंग, गालक या अयस्क। तो गैंग और गालक तो बिल्कुल गलत हो गए, खनिज भी नहीं आएगा। इसका आंसर आएगा अयस्क, जिसे आप इंग्लिश में ओर बोलते हैं। क्या बोलेंगे इंग्लिश वाले? ओर बोलेंगे। क्या बोलेंगे? ओर। प्राकृतिक रूप से प्राप्त पदार्थ जिससे धातु लाभदायक रूप से निष्कर्षित की जाती है उसे आप क्या बोलते हैं? ओर बोलते हैं। पृथ्वी सतह में सबसे अधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? देखिए यहाँ पर ध्यान दिए, तत्व की बात की गई है, एलिमेंट की बात की गई है, ना कि मेटल की। तो जहाँ एलिमेंट की बात की गई है तो यहाँ पर क्या आएगा आंसर? ऑक्सीजन। कि पृथ्वी की सतह में सबसे अधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है स्टूडेंट? कौन सा है? ऑक्सीजन है। हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, सिलिकॉन और कार्बन, चार ऑप्शन है जिनमें से सही जवाब आएगा ऑक्सीजन। निम्नलिखित में से कौन सा अयस्क नहीं है? इसमें से आपको बताना है कौन सा अयस्क नहीं है। तो बॉक्साइट तो अयस्क होता है, एल्यूमिनियम का मैलेकाइट भी, जिंक ब्लेंड भी, तो ये तीनों तो अयस्क होते हैं, बल्कि पिग आयरन अयस्क नहीं है। आंसर आएगा पिग आयरन। बल्कि अयस्क देखिए रॉट आयरन इस तरीके से हो सकते हैं, आपके सल्फाइड और हो सकती हैं, इस तरीके से अलग-अलग आयरन की ओर होती हैं, पर यहाँ पे पिग आयरन देखिए और नहीं है, तो यहाँ पर क्या आएगा? पिग आयरन आएगा। अयस्क के शोधन के लिए प्रयुक्त फेन प्लवन विधि, देखिए जो फेन प्लवन विधि होती है ना, फ्रोथ फ्लोटेशन विधि जो होती है, उसमें अयस्क के कण तैरते हैं, उसमें अयस्क के कण तैरते हैं, यानी फ्रोथ फ्लोटेशन जो विधि होती है उसमें अयस्क यानी जो ओर के कण है वो तैरते हैं। उसको जिस समय आप उसको प्योरीफाई करते हैं, शोधन करते हैं, क्यों तैरते हैं अयस्क के कण, ये आपको बताना है। ये हल्के होते हैं, इनकी सतह जल विरोधी होती है, अर्थात जल के द्वारा सरलता से भीगते नहीं हैं, इन पर विद्युत आवेश होता है, ये अविलय होते हैं। तो देखिए तो सी गलत है, डी गलत है, ए भी गलत है। तो इसका आंसर आएगा बी, इनकी सतह जल विरोधी होती है, अर्थात जल के द्वारा ये सरलता से भीगते नहीं हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ पर देखिए स्टूडेंट बिल्कुल सही है, बी ऑप्शन करेक्ट है बिल्कुल। अगर आपने बी आंसर दिया तो बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर trypsin act only if it is provided with. Trypsin कैसे, इसका नेचर किस तरीके का होता है, इसका पीएच किस तरीके का होता है, एल्कलाइन, न्यूट्रल, एसिडिक या ऑल ऑफ these. तो इसका आंसर आएगा ए एल्कलाइन पीएच। क्या आएगा answer? A alkaline pH, alkaline pH, alkaline pH यहाँ पर आएगा। ए ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है। थैलाकॉइड is, thylakoid क्या है स्टूडेंट, ये आपको बताना है। Membrane sac like structure in chloroplast, membrane sac like structure in mitochondria, membrane, membrane sac like structure in endoplasmic reticulum. ये मेम्ब्रेनस है, तो यहाँ पर इसका आंसर आएगा पहला, ये मेम्ब्रेन होती है सैक की तरह स्ट्रक्चर की क्लोरोप्लास्ट में। तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। I hope आपने भी यही आंसर किया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। जर्मेनियम में देखिए, जब आप थर्टीन ग्रुप के तत्व को मिलाते हैं, देखिए जब जर्मेनियम में आप थर्टीन ग्रुप की प्योरिटी मिलाते हैं, थर्टीन ग्रुप में जैसे आपका एल्यूमिनियम आता है, यानी तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं इसमें, तीन इलेक्ट्रॉन की आप इसमें ट्राईवैलेंट, ट्राईवैलेंट इसमें आप इम्प्योरिटी को मिलाते हैं, ट्राईवैलेंट इम्प्योरिटी मिलाते हैं, तो किस तरीके का अर्धचालक बनता है, किस तरीके का सेमीकंडक्टर बनेगा, एन प्रकार का अर्धचालक, पी प्रकार का अर्धचालक, विद्युत रोधी या इनमें से कोई नहीं स्टूडेंट। तो देखिए यहाँ पर आंसर आएगा बी, पी प्रकार का अर्धचालक, पी प्रकार का अर्धचालक। यहाँ पे क्या आंसर आएगा, पी प्रकार का अर्धचालक, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन ताप में परिवर्तित होने से प्रभावित नहीं होते? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा, अगर आप टेम्परेचर चेंज कर दें तो ताप में परिवर्तन होने से प्रभावित नहीं होता, नॉर्मलता, फॉर्मलता, मोलरता या मोललता। तो ए तो होती है टेम्परेचर से, बी भी होगी, सी भी होगी, पर डी नहीं होती, मोललता, number of moles per thousand gram of solvent. तो यहाँ पर डी जो है बिल्कुल सही है, मोललता। निम्नलिखित में से कौन ताप परिवर्तन में प्रभावित नहीं होता है, मोललता इसका आंसर आएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया है बहुत बार। तो ये डी ऑप्शन आएगा इसका, मोललता यानी मोलैलिटी, इंग्लिश वाले बोलेंगे मोलैलिटी। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए elements of xylem vessel helping in transportation of mineral and water, यानी एलिमेंट होते हैं जाइलम वेसल के, हेल्प करता है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ मिनरल और वाटर की। ट्रैकियड, जाइलम पैरेन्काइमा, वेसल से ऑल ऑफ the above. तो इसका आंसर आएगा स्टूडेंट ए ट्रैकियड। क्या आएगा, ट्रैचिड। ट्रैकियड बोले ट्रैचिड बोले। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन है living component of phloem are. देखिए कि इसमें एक ऑप्शन हिडन हो चुका है, कोई बात नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। लिविंग कंपोनेंट जो होता है फ्लोएम का, फ्लोएम क्या करता है, ये फूड का ट्रांसपोर्टेशन करता है प्लांट में।
फूड का ट्रांसपोर्टेशन करता है। मेन कार्य क्या होता है? फूड का। और जाइलम का क्या होता है? वाटर का ट्रांसपोर्टेशन करता है प्लांट में, ट्रांसपोर्टेशन, ये आपको ध्यान रखना है। तो अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसका फूड ट्रांसपोर्टेशन और जाइलम का क्या कार्य होता है? वाटर का, मिनरल्स का, वाटर का ट्रांसपोर्टेशन होता है। तो यहाँ पर देखिए जो सीव ट्यूब्स होती हैं ये लिविंग कंपोनेंट होती हैं। कौन सी ट्यूब्स? सीव ट्यूब्स जो होती हैं वो लिविंग कंपोनेंट होती हैं फ्लोएम की। तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही आएगा answer. The transport medium in human being, देखिए जो ह्यूमन बीइंग में ट्रांसपोर्ट मीडियम होता है जिसे वहन होता है ऑक्सीजन का, या आप कहें हमारे फूड जाता है हमारे शरीर में, क्या मीडियम होता है मेनली? ब्लड, लिम्फ, बोथ या नॉन ऑफ these. तो इसका आंसर आएगा बोथ। ब्लड और लिम्फ दोनों जो होते हैं ये ट्रांसपोर्ट मीडियम होते हैं बॉडी में। The smallest blood vessel in the body, जो सबसे छोटी ब्लड वेसल होती है बॉडी में वो कौन सी होती है? आर्टरी, कैपिलरी, वेन या वेना कावा। तो यहाँ पर क्या आंसर आएगा? कैपिलरी जो होती है सबसे छोटी स्मॉलेस्ट ब्लड वेसल होती है, बल्कि वेना कावा सबसे बड़ी वेन होती है, सबसे बड़ी वेन, सबसे बड़ी when vena cava, सबसे बड़ी when vena cava. और सबसे बड़े जो यहाँ पर महाधमनी आप इसे कहेंगे, जो आपकी जो आर्टरी होती है, आर्टरी जो होती है महाधमनी, ऑर्टा इसे आप कहते हैं, ऑर्टा ये सबसे बड़ी होती है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, तो ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर स्टेनलेस स्टील में मुख्य रूप से कार्बन तथा आयरन के साथ क्या उपस्थित रहता है? यानी स्टील में, स्टेनलेस स्टील में हमें बताना है आयरन और कार्बन के साथ। F E plus carbon plus यहाँ पर निकल रहता है और क्रोमियम रहता है। तो डी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही आएगा। अगर आपने डी ऑप्शन दिया है बिल्कुल सही जवाब है। संक्रामक तत्व कौन से होते हैं? संक्रामक यानी ट्रांजिटिव जो एलिमेंट है वो कौन कौन से, किस ग्रुप से संबंध रखते हैं? एस ग्रुप से, पी ग्रुप से या डी ग्रुप से या एफ ग्रुप से? तो आपको पता है S group metal, P group non metal, D group जो होते हैं वो ट्रांजिटिव मेटल होते हैं। कौन से होते हैं? ट्रांजिटिव। एफ ब्लॉक में लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड होते हैं, ये आपको पता होगा। तो सी ऑप्शन आएगा इसका, डी ब्लॉक। संक्रामक तत्वों का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है? जो संक्रामक तत्व होते हैं, जो डी ब्लॉक के एलिमेंट होते हैं, उनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? सी ऑप्शन यहाँ पर आपको सही दिख रहा है। एन माइनस वन डी, एक से दस इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं डी सेल में, एन एस में दो हो सकते हैं। तो ये यहाँ पर आएगा सी जो है बिल्कुल सही ऑप्शन है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है स्टूडेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिजिक्स के क्वेश्चन देख लेते हैं। फिजिक्स भी आएगी क्या मैं आपकी इलेवन ट्वेल्थ लेवल की। Which of the following is not fundamental particle, इनमें से कौन सा फंडामेंटल पार्टिकल नहीं है? तो आपको पता है प्रोटॉन होता है, मेसॉन भी होता है, मेसॉन भी होता है, न्यूट्रिनो भी होता है। यहाँ पर अगर इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन भी आता तो वो भी होता, पर जो अल्फा पार्टिकल है वो फंडामेंटल पार्टिकल नहीं है, वो मूलभूत जो पार्टिकल है वो नहीं है। Which of the following is correct, इनमें से कौन सी एक करेक्ट स्टेटमेंट है? पॉजिट्रॉन, जो पॉजिट्रॉन होता है वो एंटी पार्टिकल होता है इलेक्ट्रॉन का। एंटी पार्टिकल यानी इसका बिल्कुल विरोधाभास जिसे आप कहते हैं, इसका बिल्कुल विरोधाभास, यानी इलेक्ट्रॉन का जो पॉजिट्रॉन होता है बिल्कुल विरोधाभास होता है। क्यों ऐसा क्यों कहा गया है student? It has opposite charge, क्या इसके पास अपोजिट चार्ज होता है? It's mass is equal, इन दोनों का मास बराबर होता है। It's collide with electron, ये इलेक्ट्रॉन के साथ कोलाइड करता है, टकराता है, कॉलिजन होता है। It is destroyed by combining with electron. तो यहाँ पर यह आएगा कि जब ये इलेक्ट्रॉन के साथ कंबाइन होता है पॉजिट्रॉन, तो ये क्या हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो इसे एंटी पार्टिकल भी बोला जाता है इलेक्ट्रॉन का। तो ये अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। डी ऑप्शन इसका सही जवाब आएगा। आप लोग भी स्टूडेंट्स देखिए अपने आंसर मैच करते रहिए। और मैं Pharmacy Group के स्टूडेंट्स को बता दूं, देखिए जो स्टूडेंट Pharmacy का यहाँ पर एग्ज़ाम देंगे जीप का, तो उनको बहुत अच्छी रैंक लानी स्टूडेंट, उनको बहुत ही अच्छी रैंक लेकर आनी है। 500 के नीचे उनको रैंक चाहिए। उनको अगर अच्छे कॉलेज में एडमिशन चाहिए तो 500 के नीचे रैंक लेकर आनी पड़ेगी आप लोगों को स्टूडेंट। क्योंकि ऐसा होता है, देखिए सरकारी में आपको पता है दो सौ, दो सौ या तीन सौ सीट होती हैं, 200 या 300 सीट होती हैं स्टूडेंट। Pharmacy भी पूरा एनालिसिस हम बताएंगे कि जब सीटें आ जाएंगी कि Pharmacy में देखिए कितनी सीटें हैं, तो देखिए वहाँ पर जो है 200 से 300 सीटें सरकारी में, तो वहाँ पर देखिए 200 से 300 सीटें हैं, पर सारे स्टूडेंट्स तो एडमिशन नहीं लेते हैं, तो इसलिए देखिए 500 से नीचे रैंक लाना ज़रूरी है, 500 से नीचे रैंक लाना स्टूडेंट ज़रूरी है। तो यहाँ पर चलिए आगे बढ़ते हैं हम। यहाँ पर the part of heart receiving blood, यानी आपको वो पार्ट बताना है हार्ट का जो रिसीव करता है ब्लड को, वेंट्रिकल, एओर्टा, ऑरिकल या वेना कावा। तो सबसे पहले जो आपका ब्लड है वो किस में आता है, आपके ऑरिकल में आता है। किस में आता है, ऑरिकल में आता है। और हार्ट कितने चैम्बर का होता है, 4 चैम्बर का हार्ट होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। एंजाइम्स क्या होते हैं, जो एंजाइम होते हैं वो क्या होते हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन या फैट। तो एंजाइम्स आर प्रोटीन। एंजाइम क्या होते हैं, प्रोटीन होते हैं। देखिए अच्छे क्वेश्चंस हैं, सभी एग्जाम में आ रखे हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं स्टूडेंट्स सारे, तो आपको अच्छे से इनको प्रैक्टिस करना है, रोज़ आपको प्रैक्टिस करनी है, रोज़ हम आपके लिए क्वेश्चंस लेकर आएंगे स्टूडेंट्स। चलिए देखिए, when light passes from air to glass, देखिए जब एयर से ग्लास में लाइट जाती है तो क्या होता है, देखिए एयर से यानी एयर बाहर है एयर और अंदर है आपकी ये ग्लास है, ये मीडियम। तो देखिए रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में जा रहा है, रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में जा रहा है। इसका अर्थ क्या होगा कि जो वेवलेंथ होगी लाइट की वो क्या होगी, डिक्रीज़ करेगी। वेवलेंथ क्या करेगी, डिक्रीज़ करेगी। यहाँ पर ये आपको ध्यान रखना है, जो लाइट की जो वेवलेंथ है वो घट जाएगी। बल्कि देखिए जो फ्रीक्वेंसी होती है वो हमेशा सेम रहेगी, जो आवर्ती रहती है देखिए लाइट की, जिसे फ्रीक्वेंसी कहते हैं, हमेशा सेम रहती है, ये आपको ध्यान रखना है। कई बार यही पूछ सकते हैं कि जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो कौन सी चीज़ वहाँ पर सेम रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। तो आपका आंसर क्या होगा स्टूडेंट, आपका आंसर वहाँ पर होगा फ्रीक्वेंसी। पर यहाँ पर पूछा गया है क्या यहाँ पर वेवलेंथ इंक्रीज़ करेगी, नहीं, वेवलेंथ इंक्रीज़ नहीं करेगी। फ्रीक्वेंसी इंक्रीज़ करेगी, नहीं, बल्कि वेवलेंथ डिक्रीज़ करेगी। यहाँ पर दो और क्वेश्चन है यहाँ पर, अच्छे क्वेश्चन हैं, इनको भी यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। फिजिक्स भी आपको पता है आ सकती है, आएगी ही फिजिक्स।
Which of the following does not support the corpus, यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर क्या है, corpuscular nature of light. Corpuscular nature का मतलब क्या है कि जो लाइट का देखिए दो पार्ट, एक दो पार्ट, एक वेव है, वेव नेचर है और एक पार्टिकल नेचर है, एक वेव नेचर है और एक पार्टिकल नेचर है। तो जो कॉर्पस्कुलर नेचर होता है वो आपका पार्टिकल नेचर होता है। कैसा नेचर होता है? पार्टिकल। तो लाइट का जो पार्टिकल नेचर होता है वो किसको सपोर्ट नहीं करता? फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट को, डिफ्रैक्शन को, कॉम्पटन इफेक्ट को या ब्लैक बॉडी रेडिएशन को। तो इसका आंसर आएगा डिफ्रैक्शन। क्या आएगा इसका आंसर? डिफ्रैक्शन। जो डिफ्रैक्शन होता है वो इसको सपोर्ट नहीं करेगा, जो आपके जो पार्टिकल नेचर है लाइट का वो डिफ्रैक्शन को सपोर्ट नहीं करेगा। यानी वहाँ पर ये थ्योरी फेल हो जाती है कि light is a particle, light जो है पार्टिकल से मिलकर बना होता है। बल्कि जो वेव नेचर होता है, जो वेव नेचर होता है वो इनमें से देखिए इंटरफेरेंस को भी बताता है, डिफ्रैक्शन को भी बताता है, पोलराइजेशन को भी बताता है, पर वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को नहीं बताता, क्योंकि यहाँ पर आपका जो है लाइट का कॉर्पस्कुलर नेचर होना चाहिए, यानी लाइट का यहाँ पर कैसा नेचर होना चाहिए, आपके पार्टिकल नेचर होना चाहिए। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या आएगा, डी आएगा, क्योंकि बाकी सब जो है वेव नेचर को यहाँ पर फॉलो करते हैं, बल्कि यहाँ पर जो आपका सपोर्ट नहीं करता वेव नेचर को वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है। और ये किसने दिया था आपको पता होना चाहिए, आइंस्टाइन ने ये यहाँ पर दिया है, तो ये आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर the electrolyte, देखिए student, the electrolyte in Leclanche cell, जो इलेक्ट्रोलाइट होता है लेक्लांसे सेल में स्टूडेंट, वो आपको यहाँ पर बताना ammonium sulphate, manganese sul dioxide, ammonium chloride या कॉपर सल्फेट। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए जो इलेक्ट्रोलाइट होता है लेक्लांसे सेल में वो होता है अमोनियम क्लोराइड। सी ऑप्शन बिल्कुल सही आएगा, अगर आपने सी ऑप्शन दिया बिल्कुल सही है, ammonium chloride, ammonium chloride, C option बिल्कुल सही है। चलिए the common name of Leclanche cell, Leclanche cell का कॉमन नेम क्या होता है? Voltaic cell, Daniell cell, secondary cell या ड्राई सेल। तो डी ऑप्शन आएगा dry cell. The anode in dry cell is made of, यानी जो ड्राई सेल होता है उसका आपको बताना है एनोड किसका बना होता है, जिंक का, कार्बन का, कॉपर का या लेड का। आंसर आएगा कार्बन। किसका बना होता है? कार्बन का बना होता है। E M F of a dry cell, जो ड्राई सेल होता है इसका ई एम एफ कितना होता है? 1.5 वोल्ट। कितना होगा? 1.5 volt. E M F of a car battery, जो कार में बैटरी लगती है उसका ई एम एफ कितना होता है ये आपको बताना है। उसका ई एम एफ होता है स्टूडेंट 12 वोल्ट। कितना होगा? 12 वोल्ट होता है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, 12 volt. Which of the following cell can be recharge, इसमें से कौन से ऐसे सेल है जो रिचार्ज हो सकती है? Voltaic cell, Daniell cell, निकल आयरन सेल या ड्राई सेल। तो देखिए ये शुरू के तो आपको बताया ये कैसे सेल हैं, ये प्राइमरी सेल हैं, ये जो होते हैं ये क्या होते हैं, दोबारा से रिचार्ज नहीं हो सकते। पर जो आपका ये है निकल आयरन सेल, ये आपके रिचार्जेबल हैं, ये दोबारा रिचार्ज हो सकते हैं स्टूडेंट। तो यहाँ पर क्या आएगा, सी ऑप्शन बिल्कुल सही आएगा। तो आज भी देखिए स्टूडेंट हमने यहाँ पे थर्टी क्वेश्चंस डिस्कस किए Pharmacy से रिलेटेड। तो अगर देखिए आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट करें, आप हमें देखिए इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। देखिए आपको पता है इलेवन ट्वेल्थ लेवल का ही वहाँ पर एग्ज़ाम आएगा, तो इलेवन ट्वेल्थ लेवल की फिजिक्स केमिस्ट्री आपको अच्छे से पढ़नी है। इलेवन ट्वेल्थ की, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की फिजिक्स केमिस्ट्री आपको अच्छे से पढ़नी है। इलेवेंथ की जो है, इलेवेंथ ट्वेल्थ की आपको फिजिक्स केमिस्ट्री अच्छे से पढ़नी है। इलेवन ट्वेल्थ की फिजिक्स केमिस्ट्री आपको अच्छे से पढ़नी है। जो बायो ग्रुप के हैं, बायोलॉजी तो इंपॉर्टेंट है ही, सबसे सबसे इंपॉर्टेंट तो आपके लिए बायोलॉजी ही है, बायोलॉजी भी आप पढ़िए। और जो एन सी ई आर टी है उसको आप बार बार रिवाइज़ करते रहिए, ये क्वेश्चन आप देखते रहिए जो हम आपको करा रहे हैं। और देखिए इसी तरीके से आपको फुल मेहनत करते जाना है, ऐसे नहीं कि यही वीडियो के आप भरोसे बैठे हैं कि इसी तरीके से क्वेश्चन आपको आ जाएंगे एग्जाम में। देखिए एग्ज़ाम आएगा आपके इलेवन ट्वेल्थ लेवल से ही। क्वेश्चन कराने का हमारा मतलब है कि आप प्रैक्टिस करें, इसी तरह के क्वेश्चन की आप बुक में प्रैक्टिस करें। ऐसे ही क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलते हैं एग्जाम में। न्यूमेरिकल टाइप भी होते हैं, वो भी आपको देखने हैं, सिंपल न्यूमेरिकल होते हैं, वो भी आपको प्रैक्टिस करने हैं खुद से। तो देखिए आप हमें फॉलो कर सकते हैं TRISHAKTI ACADEMY Facebook पर, इंस्टाग्राम पर और टेलीग्राम पर। और कल भी हम आपके लिए देखिए सेम टाइमिंग पर वीडियो लेकर आएंगे, तो आपको कल भी वीडियो को देखना है। और टेलीग्राम पर प्लीज़ स्टूडेंट, जो स्टूडेंट अभी तक टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हमारे, तो TRISHAKTI ACADEMY सर्च करके टेलीग्राम पर फॉलो कर लें, क्योंकि वहाँ पर आपको पता है पीडीएफ आपको पहले मिल जाती है, तो फिर आपको आसानी होती है, पहले आप सॉल्व कर लेते हैं, फिर आप, आप इसका सॉल्यूशन मैच कर लेते हैं। तो इसी के साथ देखिए वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। आप लाइक कर दें, शेयर कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद स्टूडेंट्स।